नमाज संस्कुताई बंदे देवाउ मापतिम सुरगुरुम् बंदे जगत कारणम् बंदे पन्नगभुशनम् रिगधरम् बंदे पशुरुम् अनुपम पड में कौन सा समास है अब्वय भाव समास है कि से बंद ऑबरी होगा अब्वय भाव। हमारे प्रस्म का जबाब होगा अब्याइभाव, तो अब्याइभाव क्या होता है, ये थोड़ा देख लेते हैं, समास वाकई रूप से समुसरपूर्वर असधास से गहें प्रत्य लगकर बनता है, अनेक पदों का एक पदी, एक पद में पर्वर्तन हो जाना ही समास कहलाता अब्याइभाव समास में पूर्पद का सूत्र है, पूर्पद प्रधाना अब्याइभावा अर्थात जिस समास में पूर्पद का अर्थप्रधान होता है, वहाँ पर अब्याइभाव समास होता है, अब्याइभाव समास में शंपूर्पद अब्याइभाव समास में पूर्व योगपद्य साद्रस संपत्य सहकल्यांत वच नेशु अब यह भाव के अनुदारण है अनुरूपम अनुविष्णू इतिहरी अतिहिमं निर्मचिकं दुर्यवनं शुमद्रम उपकेश्रम अधिहरी इत्यादि दंद समास का सूत्र है चार्थे द्वन्दा पूर्विष्ण समास का सूतर है अन्यपतप्लाना बाव्भीह तह इस हमारे प्रास्idy का उठ्वह होगा तत्पृश्पम अ भी औहौ सॉम्दा आगे प्रस्म के ओर बखते हैं संस्कित में अयोगवार की संक्या क्या है संस्कित में औयोग वाँ, वरणों की संक्या है, अश्ची संक्या बतानी एक पहरे हम अयोग वाँ, समझतें, औयोग वाँ क्या है, ना योग इति औयोग अता जिनका वरणमाला में योग ना हुआ जिनकी जो अच्छर संस्क्रित वरल माला थात महिस्ट सुत्र में प्राप्तों उन्हें आयोगवा कहते हैं हमारे संस्क्रित में चार प्रकार का योगवा हैं नमबर एक अनुस्वार दूसरा विसर्ग तिसरा जिवा मूलिय और चौता उपद मानिय तिसका उत्तर होगा चार डी भी कर दो हमारा संस्क्रित कर लें हमारे कहां चार अंतस थोड़ वन होते हैं सूत्र ही यणों अंतस था या वाराला और चार ही उस में बेंजन में होते हैं शल उसमारा शा साहा और हमारे कहां शल नौ होते हैं बेंजन तैंतित होते हैं कुल मिलाकर 42 अच्छर होते हैं अभ्यांतर प्रत्न की संख्या प्रत्न हमारे कहां दो होते हैं जिसमें अभ्यांतर प्रत्न पांच और प्रत्न की संख्या 11 होती है अगले प्रश्ण क्यों तत्रयों में संधी है व्रद्धि संधी है कि दीर की संधी है कि गुर्ण संधी है कि पूरवरूप संधी है जल्दी वता हैं कि दर्त्रेयों में व्रद्धु संधी हैं कौश संधी है व्रद्धि रेची क्या है व्रद्धि रेची अर्थात आ वर्ग से एच प्रत्यहार है यह बोले तो Ooio पर होने पर दोनु के स्थान पर व्रध्ध एक आदेश होता है। जैसे तत्धनियो तत्रेव, अध्य धनियो अध्यो तत्धनियो तत्रेव, अत्तधनियो अत्रेव। दिली संधीका सूत्र है का समझने दिल गांगुण संधीका सूत्र है आधुणा और आवर्ल से अच्छपरे होने पर पूर्वभाववर्पर दोनों की स्थान पर गुणा देश हो जाता है हैं ऊधारण है उपदनिंद्रा उपेंद्रा गंगा जूत्रत्र कम ऊमाप्रसीशा उमेशा अब पूरु शंद्र का सूत्र हैं गाक्हण्तादति अधारण है हुए और हरेव ग्रहे प्रस्टिति तो अखले प्रस्टिक बढ़ते हैं नीत मार्ग के ना परिलंगनियंति अर्थार नीत के मार्ग को कौन उलंगन नहीं करता कुलीना नहीं करता की जना नहीं करता की सेवका नहीं की बालका नहीं कौन नहीं करता बताएं जल्दे इसके लिए इकारिका है इस लोग है इस लोग पढ़ने सुनने उसके बाद इसके प्रस्ट का जवाद दें इस लोग है वनेपी सिंगहा म्रगमान सभच्छा बभुच्छिताने उत्रडम चरंती एवं कुलीना व्यसना भिभूता नानीती मारगा परिलंग यंती अर्थार जंगल में रहता हुआ भी सिंग म्रग के मानस को खाना चाहता है भोका होता हुआ भी घास नहीं खाता ऐसे ही कुलीन पुरुस कस्ट में भी नीती मार का उलंगन नहीं करते हैं अगले पुरुस कस्ट होने पर भी नीती के मार का उलंगन नहीं करते हैं हमारे प्रस्ट का उक्तर होगा कुलीन यह भी कल्प सही होगा कर लें अगले प्रस्ट के और बढ़ते हैं वनेपि पदे का संधी वनेपि पदे का संधी अर्थात वनेपि पद में कौन सी संधी है पूर्वरूप संधी होगी कि अयादी संधी होगी कि पूर्वरूप होगी या यन संधी होगी सरी पर रूप अयादी पूर्वरूप और यन तो हम लोग एक एक करके देखते हैं पर्रूप का सूत्र होता है एंगी पर्रूपम क्या सूत्र होता है एंगी पर्रूपम एंगी पर्रूपम इसका ब्याक्या है आवर ऐसे उपसरी जिसका अंताश से हुआ है उसके पर एंग प्रत्यार आए ए ओ आये तो दोनों की स्थान पर पर अर्थार बाद का रूप हो ज जैसे उपधन उस्ति बड़ाबर उपउस्ति अवधन एह बड़ाबर अभी ही आयादिसंदिका सुत्र है एचो यावा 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 एच प्रत्याहर के बाद यदि अचाये तो क्रमसा एक स्थान पर आए और ओ के स्थान पर आओ की स्थान पर आए और ओ की स्थान पर आउ हो जाता है उधारण है कवे ब्लस एक कवे चे प्लस आ चया ने प्लस अनम नैनम और पूर्व संदि है उधारण है सुत्र है एंगा पधनतादति एंग प्रत्याहर अठाथ ए ओ के बाद आ छोटा आ yatो पूर्व और पर दोन् योजह के प्रकार 1 most अपकी बरावर वनेपी तो हमारे प्रस्मका बिकल्प होगा पूर्वरोप करने से ये पूर्वरोप और यन संदी का सूत होता है इक के स्थान प्रयान हो जाना बाद में अच्परी होने पर जैसे मध्धरी धात्राण साहा मध्धरी इत्यारी अगले प्रस्मी को बढ़ते हैं शोद्धवाक के है आहम ग्रहम गच्छती की साह ग्रहम गच्छती की तम ग्रहम गच्छती और तम ग्रहम गच्छती इसको में करता हमारा किस पुरुस्स का है और उसी पुरुस उसी बचन का साल kriya भी वह की जैसे पहले वाक्य में आम करता उत्तमपुरुस शाह प्रत्हम पुरुस एक बचन का करता है, इसलिए क्रिया भी प्रत्हम पुरुस एक बचन की होना चाहिए, तो साह के साथ गच्छती लगना चाहिए, क्या लगना चाहिए, क्या लगना चाहिए, गच्छती, लेकिन है गच्छती नहीं लगा है, इसलिए यह भी प्रसन ग गलत है विकल्प। और तम गर्हम गच्छती तम उत्तम पुर्ष एक बचन का करता है। तो इसके साल लगना चाहिए गच्छ सी। क्या लगनी चाहिए लेकिन यहां गच्छत है। यह विकल्प। गलत है। तो उत्यम बचन करता इसलिए करिया तो मध्यम पुर्ष एक बचन की लगी और यहां पे एक बचन की इसलिए यह विकलब बिलकुल सई होगहん तो हमारी प्रश्मद किया हो क्वांसा विकलब सई होगहँ डी विकल्ब क्वांसा विकलब सई होगह टीव cigar चंड़ रचना पड्द की होती किसकी होती है पद्द की, प्याकरण चंद महत्र जाना इत्याद नियम, विहीन होती है गद्द भी वहता है, और गद्द की एक विधा कत्रा होती है कुछ की रचना होती हैं case हमारा भी कल बीस अगले प्डेश को पढते हैं को धीम हैंसरे श्थात में की प्रत्य का योग करणे पर रूह बंता हैं हमको पता है कि परत्य चद्य प्रत्य kayak प्रत्य सदोय सब्दों के अंत में लगते हैं कहां पर लगते हैं अंत में इसले प्रत्य हमें सहां तो द्रे धात में तिन प्रत्य लगाना है क्या लगाना है तिन प्रत्य द्रे धात में तिन प्रत्य लगाना तो रूप क्या बनेगा तो तिन आपको पता होगा तिन का सूत्र है इस्त्रियाम तिन इस्त्रियाम तिन ये कहता है कि भाव अर्थ में इस्तृत्र की विवच्छा होने पर धात में तिन प्रत्य होता है तिन प्रत्य में बने शब्द सदे उस्तिलंगिम होते हैं के पिस्ट में वनेगा क्रिती फाब्रे घूरती क्रिद्याच कला। कत्वा और धरती होती नहीं तो इसलिए हमारे प्रस्ण का भी कल्ब सही है धरती क्या सही है अगले प्रस्ण को बढ़ते हैं उत्तम पुष से सम्मंदित सर्वनाम शब्द हैं हमारे संस्क्रित में वचन होते हैं एक वचन-दी वचन वबप्रस्ण एन पुष्ण के लिए करता इस्थाई होता है मद्ध करता है और प्रत्रका करताय अहां आधा Santana को भागि जितने शर्वनाम बचते हैं वह प्रत्रकतक होता है तो उत्तर्व्त की संबन्दी सर्वनाम शब्र्ध क्या है वयम और शाय सब्रत्व यह प्रत्म प्रत्म्पूर्स का है और तसमिन भी प्रत्म-प्रत्म ना वुतर होगा वयंपत क्षैंद में बढ़ते हैं कि बैन्याजास संद्य क्नाया व्यंपत हुआ आंको पता होता है कि संद्या वलोरणों के मेल को संदी करेते हैं वरलों के मेल को क्या रहते के हैं संदि तो बैंजन का घरतवा तो बोघंजन सद प्लस जनाव रवर सजना कहा है जब क्या है सजन वीखलप सभी कर ले अगले प्रस्न पर बढ़ते हैं महिश्यो सूत्रों की संख्या कितनी है 12 का 24 की महस्व सूत्र की संक्या बड़ा फेमेस प्रस्ण है यह हमेशा अक्सर पूछे जाते हैं तो महस्व सूत्रक्षी संक्या है चवदा एक बार क्या हुआ कि पानिन महोदय ने भगवान संक्र ब्याकर्ण की रचना के लिए भगवान संक्र क्या रदना की तो भगवान संक्र ने अपने नित्य के उसर पर डमरू बजाए जिससे चौधा महिश्व सूत्र निकले इस बात को नंदिकेश्वर ने अपने गरंथ में उद्धित किया है और इस प्रकार का है नित्यावशाने नट राज राजो ननाद धक्का नवपंच वारं उद्ध्वर्त कामा सनकादि से धा एतद्विमर्फे श्रिव सूत्र जालं नित्यावशाने नट राज राजो ननाद धक्काम नवपंच वारं उद्ध्वर्त कामा सनकादि से धा एतद्विमर्फे श्रिव सूत्र जालं च्फप्रक्र शूत्र होता है जिसतें प्रत्याहार सूत्र शत्याहोड़ सूत्रале वर समामनाई सूत्र मिक्या्बजाल इत्यादिग नाम से जानते हैं तो च्फप्रत्वाशोडत्र्श्रमस। प्रत्याहार की अंतरकत वर्ण आते हैं एक प्रत्याहार की अंतरकत कौन-कौन से वर्ण आते हैं प्रत्याहार विधायक शूत्र है आधि रंतेन सहता अतात आधि और अंतेन सहता इता अंत और अंतरकत वर्णों की बीच के संपूर्ण अच्छनों को प्रत्याहार काते हैं प्रत्याहार का संपूर्ण अर्थ है वर्णों का संचेपी करने ही प्रत्याहार है तो प्रत्याहर एक प्रत्याहर में ई-उ-रीली आता है कर रूप क्या हो तो पित्र सब्सक्रेकर रिकार अंत पुरलिंग है क्या है एक वाचन सब्स प्राकार चलता है पिता पितरम पित्रा पित्रे पितु पितु पितरी पितु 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 पित्रे पीटू पीतू पीतरी पितु पीतर सब्द चत्रती वक्ति एक बचन में बनता है पित्रियाम भी कहीं नहीं बनता तो अगले प्रस्मिकोर बिकल्ब कर चलते हैं रमा शुर्दका चतुर्थी व्यवक्ति एक बच्चन का रूप क्या होगा तो रमा रूप आका अरांत इस्तिलें सब्दें इसका रूप पढ़ने हम लोग एक बच्चन में रमा रमाम रमया रमाई रमाया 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 रमाय अगर प्रस्मिक औरल लोग चलते हैं अस्मस सब्द का सष्ठी बहुचन का रूप क्या है अस्मस सब्द उत्तम पूरस पाची सर्वनाम सब्द है जो तीनों लेंगों में समाम चलता है तो अस्मस सब्द का सष्ठी व्यक्ति बहुचन रूप बनाना है तो एक बचन में हम रोग एक बचन में व्यक्ति का रूप इसका रूबी इस तरह चलता है ये ले एक अहम माम तुसरा एक फिशुक्त में मैय सप्तमाँ तो हमारी प्रश्ना को तरह होगा इसका ये विकाल सही होगा और दो वचन में चलता है अब बबचन जलता है तोना सब्द ये बैकल्पी ग्रूप है जो चेतुर्थी बबचन और सस्टी बबचन बनता है तो सब्द और इस्माकम सब्द इस्मत पद का है इस्माकम इस्मत पद के सस्टी बबचन बनता है अगले प्रस्मी बढ़ते हैं हरय कृद्यत में हरय में कौन सा कारक है शंप्रदान है की करण है की अपाधान है की करता कारक है तो भटो जिदिछित ने कृद्रुह इस्यासु यर्था नाम यम प्रतिकोपा सोत्र से पताया कि करण द्रुह इश आशुई अशुई धातियों इसकी समानार्थत धातियों की योग में जिस पर करण क्रण के द्रुह इश आशुई के जाए सम्प्रदान संगया होती है क्या होती है शंप्रदान संग्या तो हराई कुर्धत में हराई पद में कौन से संग्या होती है शंप्रदान संग्या कौन संग्या संप्रदान सोत्र है कुर्द द्रुह इस्या और असुई धातूं यम इनकी समानार्थक धातूं की योग में जिस पर क्रोध किया असु इकिया ज़र उसकी संप्रदान संग्या होती जैसे हरे दुरुयति हरे इस्चति हरे इस्वयति हरे कुरुद्यति तो उत्र हमारा होगा शंप्रदान करीं एक अपदानिय पंचमी सूथ है अगले बढ़ते हैं बगुले को संस्कृत में कहते हैं कपोता कहते हैं की वका कहते हैं कि हमको पता है कि कबूता को कबूतर कहते हैं किचरिया तोगोरिया कहते हैं, वका को बघुला कहते हैं, और काका को यॉभा, इस प्रसंटका उत्तर क्या होगा, क्या होगा, वका, हमारा भी कल्प S-S-E होगा, अबर अन्ने देल जाने लिए, गीद को गृद्ध्रा कहते हैं, तोता को शुका कहते हैं बतक को वर्तका कहते हैं और पपिया को चातका कहते हैं मुर्गा को कुकुटा तामर चुडा चरणा युधा कहते हैं मुर्गा के लिए तामर चुडा शुराज भी जम में आया है जो अमिता दत्त ब्यास की रचना है अब मोर्गों मयूरा कहते हैं, तो हमारे प्रस्ट का विकल्ब स्योत्र सही होगा, अगले प्रस्ट को बढ़ते हैं, बालका वपी, शब्द का संदी विश्चेत सही होगा, बालका वपी, यहां पे अयाद संदी है, जिसका सही उत्तर होगा, बालका वपी, यहां आउ को आउ पावका श््रायानम भवन लवण भवन इत्या द्या दे था मारे प्रश्ण को उत्तर कर do बीद हर को वह होगा आफ अगले प्रश्ण ब्रश्ण को बढते हैं कि कि ट्रोग त्याव क्वेखति और दृत्या हम और सूत्र त्रत्याविभक्ति का सूत्र है इसकारत होता है सहार्थक सब्दों से युक्त अप्रधान में तृत्याविभक्ति हो जैसे पुत्र के साथ पिता आता है पुत्र का संब्द इस सूत्र में पुत्रेन सा अगता पिता पुत्र के साथ पिता आता है इस वाक्य में आगता क्रिया के साथ पिता का संब्द प्रधान है और पुत्र का संब्द आगता क्रिया से साथ आने में अप्रधान है अधासा युक्ति अप्रधानी सूत्र से अप् थान होगा है तो हमारे प्रश्ण का उत्तर क्या होगा त्रित्याइवक्ति क्या होगा त्रित्याइवक्ति क्या होगा त्रित्याइवक्ति अगले प्रश्ण के बढ़ते हैं कौन स्वर हरस्व नहीं होता ली नहीं होता कि री नहीं होता कि वो नहीं होता तो तो आप जान ली री यह चार आई उ री इन चारों के अश्टादस अठाड़ा वेद होते हैं और लिवरणस द्वादस और लिवरण के केवल द्वादस अठाद बारा वेद होते हैं और आगे कहते हैं एचामपी द्वादस एच प्रत्यारा था ए ओ आई आउ के केवल बारा और इनसे तेसाम हरस्वा भावाद हरस्वा अभावाद उनके अरस्व का भाव होता है तो चार अच्छर ए और आई कि और ओं के अंगे लिभाव होता था इसाएं पेज़ों के बारा बेश्यां के अहुआ हैे देर्व नहीं होता ओ की अठारा कि घर में ऐकेडरा लेकिन की कितना है बारे तमारे प्रत्कातर क्या होगाओ जोआ द्योंगन सा भीकल्प सही होगा दिवकल में केड़ों अगले प्रेस्ट पर बढ़ते हैं डा का उचाइस थां क्या है नासिका है कि कंठ है कि तालुही की मुर्धा है तो नासिका को इस तरह यह टावर गिमाता है तो उसका उचाइस थान आप जानते हैं कि रेटुरसाना मुर्धा इसका उचाइस थान क्या होता है क्या होगा दीसरी कर लें और नास का यह नासिका है अनस्वाया इसका नाम नासिकाचा और कंठस रहें आप बीष़जिनिया कंठा कर छा नाम नाम तालुहरि इस्चु एस्ट रा नाम तालुहरिуш नाम रेट। स्थान क्या होता है मोर्धा तो मारे प्रशन का विकलम डी से अगले प्रस्न कर बढ़ते हैं चार भयम पद में प्दु तर्पू शमाज किस विभक्ति का है жизни स्थार भयम पद में प्दलती तर्त्पू समाज किस स्था पंचमी विवक्ति का है कि चतुर्थी विवक्ति का है कि दुतिया विवक्ति का है तो चोर भ्यम में तत्पूर्थ समास है तो पहले तत्पूर्थ समास का सूत जान लेते हैं प्रायन उत्तर्पदार्थ प्रधाना तत्पुर्शा प्राया जिसमें उत्तर्पद की प्रधानता होती है वो तत्पुर्श समास क्रहलाते हैं तत्पुर्श समास के मुख्यतां दो वेद होते हैं समान आधिकरण और व्याधिकरण तो व्याधिकरण के छे वेद होते हैं इ से किष्णासिता सरणागता थेत्य तत्पुष के उदारण है शंकुलाया खंडा और अथ्वा शंकुला खंडा धन्या धान्यार्था नेत्रहीना चतुर्थी का शूत्र है चतुर्थी का शूत्र है गोहितम यूपदारू अब पंचमी तत्पुष का शूत्र है चोराद भ्यम व्रकाद भीती व्रक भीती सुखाद अपेता सुखपेता और चोराद भ्यम चोर भ्यम दो बीकल्प सही होगा चोराद भ्यम चोर भ्यम पंचमी तत्प्र समास का यह उधर्न है और बाक्य होगी आगी चलिए चोर भ्यम है ौर शूत्र है पंचमी भ्यन पंचमी भ्यम अगले प्रस्टत के बढऻतेया हैं पित्रीन सब्द में व्योत्य और वचन है पित्रीन पढ़ ले ताप पो समन में जाएगा पीता रिकारांत प्रुलिंग सब्द है इस तरह प्रव चलते हैं पूरू पीता एक बचन पीता हां पित्रापित्रे पीतु पीतु पीतरी पीता हां दो बचन चलते हैं पितर वो, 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 पितर व अगले प्रश्मक चलते हैं कि नद्या शब्दमें वहक्ति और वाचन है कि उस्टी वहाचन है तो नदी का रूप आपको याद होगा चाहिए ते एक प्रतम भेक्ति में चलाएं तो यह रूप चलता है नदी नद्यो नद्या प्रत्मा व्यक्ति वह बचन बनता है नद्या कमाल भी कल्ब एक सही है नदी के रूप भी चला लें वह क्यामस से बार-बार कुछ था है एक बचन बनता है नदी नदिम नद्याह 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 नद्याम नद्याह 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 नद नद्या तो हमारा प्रत्मा प्रति बावबचन रूप चलता अगले प्रस्म कर बढ़ते हैं कि शनवत हिंदी संख्या का बोधक है शनवति शनवति बोधन है शनवति 96 किसका बोधन है शनवति को इंदी में कहते हैं शनवति को संस्कित में कहते हैं शब्त सश्टि शब्त सश्टि कहते हैं शब्त सश्टि और चाछर को कहते हैं शब्त सश्टि कि सर्ट शुस्टि शब्त सश्टि लोड लगार प्रथम प्रवचन में लोड लकार के प्रकार रूप चलता है लोड लगार प्रथम प्रवचन में लोड लगार प्रथम प्रवचन में लोड लगार प्रथम प्रवचन में लोड मध्यम प्रवचन में लोड लगार प्रथम प्रवचन में की लोड मध्यम प्रवचन में लोड लगार प्रथम प्रवचन में की लोड मध्यम प्रवचन में भाव भावतम भावत भावानि भावाव भावाम तो लोड़ लगार प्रथम पुर्ज भाववचन में बनता है लोड़ लगार प्रथम पुर्ज भाववचन में क्या बनता है बहुत भावतम भावन्त क्या बनता है बहुत भावतम भावन्त क्या बनता है बहुत भावतम भ फॉइन और लगार मंध्यां पर्णा रहना य सिसलाट स。 भाविष्च्य त्वश्च्य त्वश्च शुरतं अब्सक्रास,. और लोड लगार मध्यम पुरस भाववचन बनता है भावत क्या बनता है भावत हमारा विकल्ब डी से योगा डी भाववत क्या पद में पृत लगार पुरस भाववचन क्या है लोड लगार मध्यम पुरस भाववचन अगले प्रस्टी को बढ़ते हैं कि शर्वनाम सब्द नहीं है अपी नहीं है कि तौ नहीं है कि युयम नहीं है कि तौ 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 आपको पता है युम शब्द्धं युसमस सब्द्धं का बहु बचन है , इसका रोप चलता है त्व्धु हुआ जयम् ये वा प्रोản यूम सब्द्ध हैं , तत्समय भीं तद्ध्धं और तव्धु तत्द्धाद का है तो आपि नहीं है, क्या नहीं है? अभी क्या है? आपि अभ्वेपद है, क्या है? अभ्वेपद, तुमारा ये भी कल्ब सही होगा, अगले प्रस्व पर बढ़ते हैं, स्वस्थिपद के योग में प्रयोग की जाने वाली विखती है, तो हम लोग जानते हैं कि एक सूत्रा आ यूग पर उच्ट इन सब्दों के योग में चतुर्थे व्यक्त ौती है ? तो इसका होगा चतुर्थे की कलदफ और उच्छ एकसर दे खेए। तो भ्यम स्वस्ति, इंद्राय शाह, पित्तरभ्य स्वधा, दैत्रभ्य हरी इत्यादि, आप्स्ति कॉन होगा, चतृति, आगे प्रिस्ट पर बढ़ते हैं, कादंबरी ग्रंथ के रचनाकार कौन है, भास हैं कि भावत्य हैं कि बानभट हैं कि सी रहस, तो कदंबरी क्रंत के रचना कर आप जानते है कि बाणभट्य है कौन है बाणभट्य की रचना देख लें कादंबरी कत्हा हश्यीतम अख्याइक्णा बाणभट्य की रचना चंडिः सतग। और चंडिक शतर भी वहां भट्र की रचना है और भास तेरा नाटक है जो इस्पुकार है तेरा नाटक है भास के और भभूत के तीन नाटक है महाभीर चैताम मालती माध वह उत्तराम चैताम सीहर्ष के एक महागाभ्य है वह जो है नैस्दी चैताम है अम्मुख रचना देख लें दसकुमार चैताम और अंतियत अंदरी कता धंडी की रचना जोबत हो फेमर से पूछ जाती है वासुदत्ता कता है शुबंदु की रचन अगले प्रस्णी के बढ़ते हैं महागाभी कालिदास द्वार बेचित नाटक है तो महागाभी कालिदास ने कौन से नाटक लिए माल विकागनी मित्रम लिखा कि रजवग्वद्रम लिखा कि कुमार्शंब व मेंगदूत्म यहां सारे रचना हलाकि कालिदास के लेकिन कुमार्शंबूम तो हम जानते हैं कि कुमार्शंबूम 17 सर्गी महाकाभी है रवग्वद्रम व नहीं सर्गी है अब मेगदूत्म यह इतिकाभी है तो माल विकागनी मित्रम यहां की बिचित नाटक है और दो अननाटक है अब ग्यान साकुंतलम रथा विक्रमो वर्सियम अगले प्रस्ट को आज के लिए सिफ इतना ही नेस्ट वीडियो में हम किसी दूसरे यूपी टेट में योजित विकत वर्सों के पेपर की व्याक्यां के साथ मिलेंगे तब तक के लिए नमस असकता है यह ति हमारा या कार या आपको अच्छा लागा हो तो हमारे चैनल को स अब लोड करें तो वह आप तो सूचने जल्दी पहुंचाएं तो आज के लिए इतना ही नमा सल्सकृता है